करें दोस्तों नुश्कार सबसें पहले दो मैं समाच जाता हूं कि मैं बहुत दिनों बाद आपसे मुखातिव हो रहा हूं कि कुछ इवस्ते हैं हो गई थी इसलिए मैं आपसे ज्यादा बादचीद नहीं किर पाया कि पिश्री आपको याद होगा मैंने आपको हाथ के रेखाओं और बिल्विन बिल्कार के जो मौंट होते हैं के बारे में बताया था आज मैं आपको हाथ के अंगुठे के बारे में कि हाथ की रेखाओं में मौंटों के लावा अंगुठे का बहुत बड़ा मत्तव होता है यह अगुठा जिस आदमी का अंगुठा ऐसे करके बेंट कर जाए जू इस तरह जूख जाए तो वो विक्ति जो है या वो और जो है उसका अपने माता किता के प्रतिभोस्तने होता है तथा तो उनकी सिवा करने कोई मोगा नहीं चोड़ते है तो तर वो लोग सभी का सेवा करने का मोगा नहीं चोड़ते और धरमार से काम में काफी अच्छे होते हैं तो वो लोग होते हैं उनकी Willpower अगर वो निर्ने ठीक होगो तो हुआ पर शेंड करते हैं और गलत हो तो भी है उसमें उसमें उनको सान या फैदा हो उसका वो उनको को इंदाजा नहीं जहता किसी परकार से यह जो गुठे की लेने हैं इसे विक्ति के पता लगता है बहुत लाल होते हैं उनको गुषा बहुत जल्दी आ जाता है और जिन विक्तियों के नखून बहुत वाइट होते हैं कि बहं में होमोगिलों की कमी नहीं रहती है और प्लड की कमी होना अड्री को जाती है रहती है और आपको बहुत ब्हुत पून-बात बताने में जा रहा हूं जिन लोगों का गूठे का यह साइज जो होता है जैसे हमारा आम मुटा है अगर बहुत छोटा हो इतना सांग गुठा हो इसे आधा हो तो ऐसे आदमी को जील जाने का योग बन सकता है और उनके हाथों से अचानक किसी का मडरी हो सकता है या किसी हथ्यार को वो हाथ लगा ले तो गोली चल जाए सामने या कोई अचानक घर में पिस्टल बढ़ी हो उसको साफ करते हो इसे गोली चल जाए जिनका मुठा छोटा होता है उनकी हाथ से कोई नों कोई धुर्गटना होने के समावन रहती है इसलिए छोटे मुठे वाले वक्तियों को अपने पास कोई भी बंदू पिस्टल या ऐसा हचार नहीं रखना जाए जो गलती से चल जाए तो उनका नक्सान हो इस तरह गुठे में जो यह लाईने होती है अगर इससाइज बढ़ा होगा तो गुठे वाले इसका जो यह यह पॉर्ट्शन अगर किसी गुठे वाले का बड़ा होगा उसका दिल बढ़ा-बड़ा होत हो तो होघ्ता है कि अटोछ में मंद्रों में बदान करता है उल्च होता है में अपाइस नहीं करता है और अज़ता से मैं में उन पर उनका क्या होता है नेचर फिक्कल मैंडेनेस होती है शेकिरस होती है और कोई भी निर्णय नहीं ले बाते हैं और ज़्यादा खबरा जाते हैं यह जिनका शेक्षा अंगुठे का हास की रिखाओं के साथ बहुत बड़ा कंबिनेशन है इसलिए मैं आपको यह आज बताना जा रहा था दूसरा मैं आपको आज नया चैप्टर बताने जा रहा हूं सपनों के बारे में बताने जा रहा हूं हर एक आदमी जब सोता है और आपको सपने में सूर्य दखाई दता है तो वह आपके लिए बड़ा शुब है तो उससे होता है जो आद्सिस आदमी को सूरे दखाई देगा वो अपना उसको रोशिंग दखाई देगी उसको पता लेगा कि इसको किस डिरेक्शन में जाना है और वो अपनी सफलता के लिए अपना मारग को चुनता है और आगे बढ़ता चला जाता है यह बड़ा सुच सं संस्सिता है आपको सपनय में अगनी धाई देगाने जा रहे हो को पूरी आय हों करने दखाई दे पानी चलता हुआ नीले रंका पानी दखाई दे उससे वह लगता है कि आतम आदमी को आतम सुन्तुष्टी बहुत हो गई है वो जीवन में सब कुछ पाच चुका है और उसके मन में कोई और लाल सा नहीं है और बड़ी शांती से अपना जीवन करना चाहता है वह बिजनस में है तो और साइग चालू करने वाला है तो चढहाई चडने का अगर कोई सपना आता है पाड़ों पर बड़ा शुब है तो अगर कोई आदमी पाड़ों से निचे उतर रहा हो तो वो उसका मतलब उसका कैरियर डंग और उसको प्रमोशिन में दिक्कत आने व इस परकार से अगर आपको सपने में आपके बतल्ठी से नहाने वाले हो तो जिम्हेतारी के आपकी चभी दोजरी हो इसका मतलब पाँ यह टार। आप बहुत लंबा जीवन गूए जीओगे अगर आपको खुद히 की शादी में Ecko रही हो है उससे क्या होता है कि आपको अपने वाइक जीवन में बहुत ध्यान से रहना पड़ेगा उसकता है कोई डिफरेंस भी नहीं आ जाए इस परकार से हर एक सपने के लगल मैंने होते हैं जो मैंने आज आपको बताने की कुछ करी आशा है कि आपको यह नए चैप्टर क कि अच्छी लगी होगी तो आज का मैं एक शेर सेनाता हूं कि आज कर अब में बड़ा गवरा के चलता है कि दूद का जला चाच भी फूक फूक के पीता है दूद का जला चाच भी फूक के पीता है कदम चूपती है मंजल उसके जो कांटों पे चला होता है तरकार मैं प्र